अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to another video. मैं हूँ और आप लोग देख रहे हैं Forever Bakers. जी तो जनाब, ऐसे बहुत कम लोग होते हैं दुनिया में जो कि अपनी गलती को एक्सेप्ट करने का हौसला रखते हैं और ऐसे ही आज एक Customer का ऑर्डर मैं ये बनाकर रेडी कर रही हूँ। बेकिंग का काम में ऐसा तो लगता है कि जैसे कि फटाफट खड़े खड़े हम लोगों ने इसको बना लिया और दो मिनटों में हमारा cake बनकर रेडी हो जाता है और पैसे जो हैं वो हम लोग बहुत ज़्यादा ले रहे होते हैं। लेकिन ये एक homebaker जो है वही समझ सकता है कि बेकिंग की लाइफ कितनी ज़्यादा मुश्किल है। इसके इंग्रेडिएंट्स यानी कि इसका सामान पूरा करने से लेके इसको डिलीवर करने तक जितनी मुश्किलात हैं, बल्कि उसके बाद भी होता है कि कहीं कंप्लेन ना आ जाए। तो ये सारा प्रोसीजर जो होता है ना, ये बहुत लेंथी होता है और फिर इसकी जो प्रिपरेशन होती है, इसमें जो कॉस्ट आती है वो सभी बहुत ज़्यादा होती हैं। ख़ास तौर पे उन बेकर्स के लिए जो कि ये आ, सोचते हैं कि हमारा जो Customer है ना वो सेटिस्फाइड होना चाहिए हर कीमत पे। और मैं उन्हीं में से एक हूँ जो कि मैं कहती हूँ कि मेरे Customer ना उनका इवेंट ख़राब ना हो, मेरे Customer सेटिस्फाइड हो मुझसे हमेशा। लेकिन इस बार ना कुछ ऐसा हुआ कि मैंने ये वाला cake जैसे कि मुझे Customer ने बताया था, मुझे पिक्चर सेंड की थी, साथ में उन्होंने ना मुझे अपने ड्रेस की भी पिक्चर सेंड की थी। उन्होंने कहा था कि थ्री मंथ के लिए ना उन्होंने अपने बेबी के लिए करवाना था ऑर्डर। तो ये मैं वन पाउंड का cake बना रही हूँ, ठीक है, यहाँ पे। और उन्होंने मुझे जो थीम सेलेक्ट करके मुझे बताया था, जो मुझे सेंड किया था, मैंने सेम उसके अकॉर्डिंग ये जो cake था वो बना कर रेडी किया था। उन्होंने मुझे स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी दी थी वॉइस ओवर में कि ये जो cake है ना, इसकी जो बेस कलर है वो नेवी ब्लू होना चाहिए। इसके अलावा ये जो जिससे मैं लिख रही हूँ ना, ये थ्री मंथ जिससे मैंने लिखा है, ये उन्होंने बोला था कि ये डार्क ऑरेंज के साथ और बाकी ये जो फ्लावर्स हैं ये होने चाहिए जी वाइट के साथ। इसके अलावा इसके अंदर जो डॉट डालना है उन्होंने कहा था ये भी जो है ना ऑरेंज के साथ ही डालना है। अब हुआ कुछ यूँ कि जैसा कि उन्होंने मुझे कहा था ना, सेम मैंने वैसे ही एग्जैक्ट जो है वो cake बना कर दे दिया। अगर मुझे पिक्चर मिल गई ना तो मैं यहाँ पे लाजमी अटैच करूँगी, तो आप लोग मुझे देख कर बताएगा कि आप लोगों को क्या डिफरेंस लगा, जैसे कि उन्होंने मुझे गाइड किया वैसे ही था या नहीं। खैर ये cake जो है ना मैंने बनाकर फाइनली दे दिया था। अब क्योंकि ये जो cake था ना ये मुझे डिलीवर भी करवाना था, तो जो डिलीवर करवाना था ना वो कोई हॉस्टल था और आप लोगों को पता है कि जब हॉस्टल में cake जाना हो तो भी cake डिलीवर करना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मेरा राइडर तकरीबन भी एक घंटा जो है ना वो बाहर खड़ा रहा और आप लोगों को पता है कि बाहर सिक्योरिटी गार्ड वगैरह होते हैं तो वो भी अंदर भी नहीं जाने देते और वो बाहर से ही सब कुछ सेटल करना होता है। अब क्योंकि मेरे पास नंबर भी एक ही था और ये इन्होंने मुझसे फ़र्स्ट टाइम ऑर्डर करवाया था और कहा था कि अगर ये cake अच्छा बन गया ना तो मैं अगेन अगेन एंड अगेन आपसे ही ऑर्डर करवाऊँगी। तो खैर मैंने इनको cake डिलीवर करवा दिया और खैर सा इन्होंने पेमेंट भी कर दी और साथ में ये भी कहा कि आप cake भी ले जाएँ और हमें नहीं चाहिए, इतना बुरा आपने बनाया है, सेम कलर नहीं है, हमारा इवेंट ख़राब हो गया, ऐसे वैसे बहुत सारी बातें सुनाई। और खैर मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी कि कैसे मैंने तो जैसे उन्होंने कहा मैंने सेम वैसे ही बना कर दिया।
खैर मैंने तहम्मुल से वहाँ पे काम लिया और मैंने उनकी बात सुनी, उन्होंने अपनी बात कहकर और फ़ोन कट कर दिया। कुछ टाइम बाद मैंने खैर उनको दोबारा से मैसेजेस वगैरह किए कि क्या प्रॉब्लम थी, क्या हुआ, ये वो मैंने उनसे पूछा। फिर उन्होंने मुझे कहा कि it's okay I think so. उनकी मदर ने <laughs> वो जो फ़ोन किया था, कॉल की थी, उनकी मदर ने की थी और जो ऑर्डर करवाया था ना वो उनकी बेटी ने करवाया था। तो खैर उन्होंने कहा कि नहीं कोई बात नहीं, बहुत अच्छा था cake और मेरी मदर को थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी। तो खैर इस तरह से कह के उन्होंने वो बात को ख़त्म कर दिया। अगेन उनकी मदर की मुझे कॉल आई और वो मुझे कहती हैं कि I am sorry, आपका cake जो था ना वो बहुत मज़े का था, आपने बहुत टेस्टी बनाया था, बस ना मुझे पहले से ही कुछ गुस्सा था किसी चीज़ का और वो मैंने सारा आपके ऊपर उतार दिया। हाँ मेरी बेटी की भी कुछ गलती थी जो कि उसने आपको गलत गाइड कर दिया। तो खैर उन्होंने अपनी गलती को एक्सेप्ट किया और उन्होंने कहा कि cake बहुत टेस्टी था और बहुत सी एग्जैक्ट वैसे ही बना था, बस उनको कलर का इशू था। खैर उन्होंने अपनी गलती को एक्सेप्ट किया और जो कि मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगा कि आजकल की दुनिया में ऐसे लोग भी होते हैं जो कि अपनी गलती को एक्सेप्ट करना जानते हैं। और एक home baker के लिए बहुत बड़ी बात होती है कि उसकी कंप्लेन आ जाए और मैं उन्हीं में से एक हूँ कि मैं चाहती हूँ कि मेरी कोई भी कंप्लेन ना आए और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं लगता कि अभी तक मेरी कोई कंप्लेन आई है, मुश्किल से एक या दो ही आई होंगी और वो भी इसी तरह की हैं कि उन लोगों ने बाद में अपनी गलती को एक्सेप्ट किया। आप लोगों के अक्सर मुझे मैसेजेस आ रहे होते हैं कि आप ऑर्डर कैसे लेती हैं। ऑर्डर लेना तो एक बड़ी बात है ही, उससे बड़ी बात यह है कि हम लोग Customer को किस तरह से अपने साथ स्टे कर सकते हैं। तो उसी बेस पे होता है कि हम Customer को एक अच्छी क्वालिटी सर्व करें, जैसे Customer एग्जैक्ट कस्टमाइज़ करवाया वैसे ही कस्टमाइज़ करके दें। और बेंटो cake से लेके बड़े से बड़ा cake जो है ना वो सिर्फ एक home baker ही कस्टमाइज़ करके दे सकता है, इतना हौसला एक home baker में ही होता है। और फिर ये प्राइजेस वगैरह के जो इशू होते हैं ना वो तो एक आप लोग अलग ही छोड़ दें। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत।